चलिए, इंटरेस्ट ऑन capital और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, मैं सारा एडजस्टमेंट इसलिए करा रहा हूं, आपको नोटिंग आज करने का वक्त नहीं मिलेगा, आपको मैं पीडीएफ भेजूंगा और घर पे नोटिंग करोगे और अच्छे से रिवाइज करोगे कि कौन सा कहाँ जाता है। इसके बाद सिर्फ हमारा काम रह जाएगा क्लास में क्वेश्चंस करना, और जो एडजस्टमेंट है आपके देखोगे, नोट निकालोगे और उसमें से चेक करते जाओगे, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन capital और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तो पहली बात इंटरेस्ट ऑन जो capital होता है वो हमेशा बिजनेस के लिए क्या माना जाता है, एक्सपेंस माना जाता है, क्योंकि बिजनेस अलग है और ऑनर अलग है। अगर ऑनर ने बिजनेस को पैसा दिया है तो बिजनेस उसको लाइबिलिटी ट्रीट करता है, capital डाल देता है, इसलिए लाइबिलिटी साइड में। और अगर उस पर इंटरेस्ट की बात करें तो बिजनेस ऑनर को देगा, तो एक्सपेंस है। तो अभी अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चले जाएगा, क्योंकि भैया ये खर्चा है। अगर ये एडजस्टमेंट में हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में तो जाएगा, दूसरा ऐड capital में हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा क्या होगा हमारा, capital में ऐड हो जाएगा, क्योंकि जैसे मान लेते हैं मैंने सामने वाले बिजनेस अलग है और मैंने बिजनेस को क्या करा, पांच लाख रुपए दिया तो capital हो गया। मैंने बोला भाई तेरे ब्याज भी लूंगा मैं, और ब्याज मान लेते हैं कि बीस हजार रुपए है और ब्याज मैंने लिया नहीं, तो मेरे बिजनेस के ऊपर अब पता है कितने हो गए, पांच लाख तो थे ही, और ये वाला बीस हजार भी बिजनेस पे ही रह गया मेरा ब्याज वाला, तो टोटल कितने हो गए, पांच लाख बीस हजार, इसलिए ऐड हो गया, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बिजनेस के लिए क्या माना जाता है, इनकम माना जाता है। ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, एक तो ट्रायल बैलेंस के प्रॉफिट एंड लॉस के कहां चला जाएगा, क्रेडिट साइड, क्योंकि इनकम है ना ये, इसलिए क्रेडिट में। अगर एडजस्टमेंट में है तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में और लेस फ्रॉम capital, capital में से माइनस होता है, क्योंकि ड्राइंग है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कहीं ना कहीं ड्राइंग से कनेक्टेड होता है, और ड्राइंग हमेशा capital में से क्या होता है, माइनस, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी capital में से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, बहुत छोटी सी चीज है, आपको एक बार ध्यान रखना है। और इसके आगे हम कौन-कौन सा एडजस्टमेंट देखने वाले हैं, आउटस्टैंडिंग रेंट। कई बार एग्जामिनर जो है ना कुछ इस तरीके से आपके साथ गेम प्लान करता है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग रेंट हमने देख लिया, हालांकि एडजस्टमेंट है ना, आउटस्टैंडिंग के आउटस्टैंडिंग होगा ट्रायल में तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, एडजस्टमेंट तो ऐड इन एक्सपेंस और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन वो एडजस्टमेंट है। अभी हम हिडन एडजस्टमेंट का पार्ट कर रहे हैं। कई बार आपको ना ऐसे लिखेगा रेंट और ब्रैकेट में लिख देगा ग्यारह महीने, तो इसका मतलब जो ये बाईस हजार है वो ग्यारह महीने का है। और आप हमेशा याद रखना जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस बनता है, प्रॉफिट एंड लॉस ऑलवेज पता है कितने महीने के लिए बनता है, ये ट्वेल्व मंथ के लिए बनता है। हालांकि कितने मर्जी टाइम का बना सकते हो, लेकिन हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग ये हमेशा बारह महीने का बनेगा।
तो अगर आपने 11 महीने का रेंट है तो इसका मतलब होगा रेंट तो 12 महीने का ही, लेकिन आपने पेमेंट कितना कर रखा है, क्योंकि ये ट्रायल बैलेंस है, ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी कुछ होता है वो चीज हो चुका होता है, पास्ट इवेंट होता है। तो अगर डेबिट में तो पेमेंट हो चुका है सर ये, तो अब इसका मतलब हमारा एक महीने का रेंट अभी देना बाकी है, यहाँ से पता चलेगा। तो एक महीने का रेंट कैसे निकालोगे, दैट इज आपका रेंट जो है वो दे रखा है आपको 22,000 और ये है 11 महीने का, तो अगर हम 11 से डिवाइड कर दें तो ये एक महीने का आ गया, ठीक है ना। अब आपको पता है एक महीने का आउटस्टैंडिंग है तो इनटू में 1 कर दीजिए, अगर 2 महीने का आउटस्टैंडिंग होता तो इनटू में क्या कर देते हैं 2। सपोज करो मैं ब्रैकेट में 11 के बदले 10 लिखता तो मैं यहाँ पे क्या करता, यहाँ पे करता 22,000 और डिवाइडेड बाय 10 और इनटू में क्या करता 2। तो जो आंसर निकल के आता, जैसे यहाँ पे निकल के आया हमारा 2000 और यहाँ वाले केस में निकल के आया 4400, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में जो आंसर निकल के आया सारा आउटस्टैंडिंग है। तो एक तो अगर profit and loss trial balance क्या होगा, इसका एडजस्टमेंट ट्रायल बैलेंस में गिवन है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड एड एक्सपेंस में हो जाएगा, यानी क्या होगा, जो प्रॉफिट एंड लॉस बनेगा उस पे से पहले से हमारा रेंट लिखा होगा, जो रेंट था हमारा दैट इज 22,000 और उसके अंदर ऐड कर देंगे हम आउटस्टैंडिंग रेंट और दैट इज आपका 2000 रुपीज, और टोटल प्रॉफिट एंड लॉस में कितना आ जाएगा 24,000। अब आउटस्टैंडिंग क्योंकि इसमें कितना है सिर्फ और सिर्फ 2000, तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में चला जाएगा हमारा मात्र 2000, समझे? हाँ, क्योंकि हिडन एडजस्टमेंट हम कर रहे हैं तो हिडन एडजस्टमेंट ट्रायल बैलेंस के बाहर होगा ही नहीं, वो हमेशा कहाँ दिखेगा आपको, ट्रायल बैलेंस के अंदर ही दिखेगा, ठीक है।